बस गेहूँ के आटे और सब्जियों से भरपूर इस रेसिपी को आप एक बार देखेंगे ना तो बिना बनाए खुद को रोक नहीं पाएँगे। So hello foodie, welcome to my channel. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा।
तो
चलिए फिर इस मज़ेदार रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है, उसमें हम पतले स्लाइस में कट किए हुए सब्जियाँ डाल देंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च को डाला है। सब जितनी भी सब्जियाँ हम यहाँ पे डालेंगे वो पतले और लंबे स्लाइस में कट करके डालेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है गाजर और आलू। यहाँ पे मैंने कच्चा आलू इस्तेमाल किया है और आप यहाँ पे कोई भी अपनी मनपसंद सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, लाइक पत्ता गोभी, बेबी कॉर्न, ये सब आप इसमें ऐड कर सकते हैं। सब्जियाँ डालने के बाद अब हम लोग इसमें सभी मसालों को डाल लेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें एक table spoon black pepper powder यानी कि गोलकी पाउडर डाला है। फिर हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून भुनी हुई जीरा पाउडर, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए इसमें डालेंगे मैजिक मसाला, मैगी का जो मैजिक मसाला आता है ना वो, ये ऑप्शनल है टोटली, अगर आपके पास है तो आप डालें, पसंद करते हैं इसका टेस्ट तो डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं।
हम इस
उसके बाद सभी मसालों को डालकर हम लोग इसे अच्छे तरीके से मिला देंगे। यहाँ पे हम लोग नमक अभी नहीं डालेंगे, नमक हम लोग लास्ट में डालेंगे क्योंकि नमक जो होती है उससे सब्जियाँ पानी छोड़ने लगती है।
डालेंगे।
तो बस अब हम लोग इसमें एक टेबल स्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे और उसके बाद सभी को अच्छे तरीके से मिला लेंगे। यहाँ पे हमारा ये सब्जियाँ रेडी हो चुकी है। अब हम लोग इसे साइड रखते हैं और ये हमारा गूँथा हुआ आटा है। ये जो आटा है जो हम लोग रोटी के लिए यूज़ करते हैं ना, बिल्कुल वही आटा है। अगर आपका आटा बच गया है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक लोई ले ली है और इसे कट कर लिया है। बिल्कुल रोटी की तरह यहाँ पे पतला हमें बेलना है गोल। यहाँ पे देखिए मैंने रोटी की तरह बेल लिया है। इसी तरीके से दो और रोटी हम लोग बेल लेंगे। उसके बाद हम लोग इसमें स्टफिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीनों को बेल लिया है। यहाँ पे हमारी स्टफिंग भी रेडी है। बस इसमें लास्ट में डाल देंगे हम लोग नमक स्वाद अनुसार और इसे अच्छे तरीके से मिला लेंगे सब्जियों को। हमारा यहाँ पे जो वेजिटेबल है वो भी रेडी हो चुका है और हमारा रोटी हमने बेल के रेडी कर लिया है। इसको अभी हम लोग साइड कर देंगे और उसके बाद जो हमने बेला है उसमें हम लोग टोमेटो केचप लगा लेंगे। यहाँ पे आप चाहे तो कोई भी अपने मनपसंद फ्लेवर के सॉस लगा सकते हैं, like pizza sauce, Schezwan sauce, आपको जो ज़्यादा टेस्टी लगता है आप उस हिसाब से अपने मनपसंद सॉस यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे सॉस को अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब हम लोग जो वेजिटेबल्स है उसको अच्छे से इसमें फैला लेंगे। यहाँ पे इसीलिए मैंने पतले पतले स्लाइस में कट किया है वेजिटेबल्स को, ताकि जो है ना वो रोटी से ये फटे ना। तो यहाँ पे आप ट्राई कीजिएगा कि जितना पतला लंबा स्लाइस में आप कट कर सकते हैं उतना कट कीजिए।
सब्जियों
को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद हम लोग और एक और लेंगे रोटी और उसके बाद इसको अच्छे से कवर कर लेंगे। इस पर हम लोग एक और लेयर लगाएंगे। उसके लिए यहाँ पे पहले अच्छे से कवर करके साइड में अच्छे से टैप कर लेंगे कि ये खुले ना। उसके बाद हम लोग इसमें धनिया की चटनी डालेंगे।
अगर आपके भी बच्चे पिज़्ज़ा वगैरह का डिमांड करते हैं डेली डेली तो आप क्या कीजिए, इस तरीके से उनको बना के दीजिए। ये वाला गेहूँ का आटा का बना हुआ है, कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ें इसमें यूज़ नहीं हुई है, वेजिटेबल्स है, स्टीम करके हम लोग बनाएंगे, इतनी टेस्टी लगती है वो पिज़्ज़ा बर्गर सब भूल जाएंगे। तो आप एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। धनिया की चटनी को हम लोग अच्छे से स्प्रेड कर चुके हैं। वापस से हम लोग इस लेयर में भी वेजिटेबल्स को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। यहाँ पे वेजिटेबल को अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब साइड में हम लोग थोड़ा-थोड़ा छोड़ देंगे और इसे भी हम लोग ऊपर से ढक कर अच्छे तरीके से पैक कर देंगे। साइड से अच्छे से आप प्रेस कर दीजिएगा, उससे क्या होगा कि वेजिटेबल्स निकलेंगे नहीं। और अब हम लोग इसे टर्न कर लेते हैं। मेरे पास यहाँ पे मोमो वाला स्टीमर है, इसको हम थोड़ा सा हल्का तेल या घी से ग्रीस कर लेंगे ताकि वो चिपके ना। उसके बाद हम लोग ये जो रोटी वाला बनाया ना सैंडविच, आप बोल सकते हो वेजिटेबल सैंडविच रोटी का, गेहूं के आटे का, वो हम लोग इसमें डाल देंगे। आप स्टीमर कोई भी यूज़ कर सकते हो, एक प्लेट वाली स्टीमर आती है, आप कढ़ाई में उसको रख के ये डाल दो, वो भी हो जाएगा। मेरे पास ये थी इसीलिए मैंने ये स्टीमर का यूज़ किया है। तो इसको मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पानी को गर्म कर दिया था, इस पर हम लोग डाल देंगे और 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे। हमारा 15 मिनट हो चुका है। अब हम लोग गैस को ऑफ़ कर देंगे और उसके बाद जब तक ये ठंडी होती है तब तक हम लोग इसका एक घोल जो हम लोग कोट करेंगे वो रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है, उसमें 3 से 4 टेबलस्पून मैदा लिया है। मैदा बहुत ही कम यूज़ होता है, बस हल्का कोटिंग के लिए कि क्रिस्पी हो। अगर आप मैदा बिल्कुल यूज़ नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पे कॉर्नफ्लोर या अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हाफ कप पानी डाल के, या जब तक पतला घोल नहीं हो जाती है उतना पानी डालकर हम लोग इसे अच्छे तरीके से एक घोल रेडी कर लेंगे। देखिए इतनी कंसिस्टेंसी, बिल्कुल लिक्विडी कंसिस्टेंसी है। यहाँ पे मैदा बस नाम के लिए कोटिंग होगा। ये हमारा रेडी हो चुका है, स्टीम हो चुका है। अब हम लोग इसे कट कर लेंगे। यहाँ पे आप किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं, रेक्टेंगल में, ट्रायंगल में, स्क्वायर में। यहाँ पे मैं स्क्वायर शेप में काट रही हूँ, आप किसी भी शेप में इसे कट करके इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। आप चाहे तो इस तरीके से भी खा सकते हैं या आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं यहाँ, यहाँ पे मैं सलो फ्राई करूँगी, इसे डीप फ्राई नहीं करूँगी। अब यहाँ पे मैदा के घोल को हम लोग वापस से एक बार चला लेंगे क्योंकि मैदा जो है वो जल्दी नीचे बैठ जाती है। यहाँ पे चला के उसके बाद हम लोग लेंगे एक पीस, उसके बाद इस तरीके से कोट कर लेंगे। और यहाँ पे ऑलरेडी मैंने रिफाइंड ऑयल को गर्म करके रखा था, इसमें हम लोग डाल देंगे। सभी पीसेस को इसी तरीके से डाल देंगे और करीबन 30 से 40, आप हाई फ्लेम पे इसे फ्राई करें क्योंकि ऑलरेडी सभी चीज़ें पकी हुई है, बस हमें इसे क्रिस्पी करना है। तो हाई फ्लेम पे हम लोग जल्दी से डालकर इसे पलट कर हम लोग अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे।
यहाँ पे आप चाहे तो एक चम्मच तेल में भी इसे फ्राई कर सकते हैं, टॉस कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये पकी हुई है तो बस टॉस करके आप इसे पैन में खा सकते हैं। यहाँ पे तेल में थोड़ी ज़्यादा टेस्टी हो जाती है, इसीलिए मैंने इस तरीके से इसे फ्राई किया है। तो देखिए एक साइड से फ्राई हो चुका है, बिल्कुल 30 से 40 सेकेंड हाई फ्लेम पे लगते हैं अगर आपका तेल बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो। यहाँ पे ये देखिए दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है और कितना टेस्टी लग रहा है देखने में और खाने में इससे भी डबल टेस्टी लगने वाला है। आप एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने यहाँ पे दो और पीसेस डाल दिए थे और उसके बाद जो हमारा फ्राई हो चुका है उसे हम एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्लेट में निकाल लिया है कुछ चटनी के साथ और आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व करें, ये बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी।